Good morning everyone. UPSC 2020 में पूछा गया सी सेट का क्वेश्चन नंबर 55 है। डी सीरीज़ का काफ़ी टफ क्वेश्चन इसको जो वो माना जा सकता है। यहाँ पे लिखा है how many pairs of natural number are there such that the difference of whose square is 63। Hindi में लिखा है प्राकृतिक संख्याओं में ऐसे कितने युग्म हैं जिनके वर्गों का जो अंतर है वो 63 है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी टफ भी इसको जो वो कहा जा सकता है। जिसको जो मैथ्स ज़्यादा नहीं आता है तो उसके लिए काफ़ी टफ क्वेश्चन जो वो होने वाला था, काफ़ी टाइम इसको लगने वाला था। ऐसे क्वेश्चन को जो वो अगर आपको नहीं पता है तो ऐसे क्वेश्चन को जो वो छोड़ देना चाहिए। ठीक है, आ, लेकिन जिसको आता है वो तो कर लेगा। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इसने बोला कि कितने पेयर्स जो वो बन सकते हैं जिनके आ, मतलब कि जिनको वर्ग करें और उनका जो वो डिफरेंस मतलब कि माइनस करके जो वर्गों का डिफरेंस करके, ठीक है, स्क्वायर करना है, फिर जो वो उनको माइनस करना है और आना चाहिए कितना, सिक्सटी थ्री आना चाहिए। ठीक है, तो मैं मान लेता हूँ A square minus B square जो वो हमारे पास कितना आना चाहिए। देखिए कितने पेयर बन सकते हैं वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन मैंने जो वो ए मान लिया और एक बी मान लिया, उनका वर्ग कर लिया, उनका स्क्वायर कर लिया और दोनों को डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस मतलब माइनस कर लिया, तो सिक्सटी थ्री ये हमारे पास क्वेश्चन दिए गए हैं। चलिए इसको जो वो सॉल्व करते हैं। आ, मैं एक बार जो वो यहाँ पे फिर से लिख लेता हूँ। ठीक है, आ, तो जैसे कि मैंने लिखा A square minus B square equal to कितना आना चाहिए, सिक्सटी थ्री आना चाहिए। आ, अब मुझे पता है कि A square minus B square A जो वो एक फार्मूला है, तो फार्मूला क्या बनता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। ठीक है, इसी का ही जो वो फार्मूला है, तो इसको मैंने ओपन कर दिया, A plus B A minus B equal to कितना, सिक्सटी थ्री। अब देखिए सिक्सटी थ्री मतलब कि एक नंबर यहाँ पे है, एक नंबर यहाँ पे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके सिक्सटी थ्री आता है। अब क्यों ना मैं सिक्सटी थ्री के जो वो फैक्टर निकाल लेता हूँ, चेक करता हूँ कि सिक्सटी थ्री जो वो कैसे कैसे बनता है, सिक्सटी थ्री के कौन कौन से फैक्टर हैं। तो सिक्सटी थ्री हमें पता है कि वन से जाएगा तो वन मल्टीप्लाई सिक्सटी थ्री भी सिक्सटी थ्री ही होगा। ठीक है, तो सबको पता है। ठीक, टू से नहीं जाता है, थ्री से, अच्छा थ्री से जाता है, three multiply by three multiply by twenty one, ठीक है, ट्वेंटी वन थ्री जा होता है हाँ सिक्सटी थ्री। ठीक है, फोर से नहीं जाएगा, फाइव से नहीं जाएगा, सिक्स सेवन एट से भी नहीं जाएगा, नाइन, अच्छा सेवन से जाएगा, सॉरी। ठीक है, सेवन नाइन जा होता है, या नाइन सेवन जा या सेवन नाइन जा, एक ही बात है। ठीक है, नाइन सेवन जा होता है सिक्सटी थ्री, मतलब कि हमारे पास तीन ऐसे जो वो मतलब पेयर बन गए, फैक्टर बन गए, जैसे वन थ्री नाइन सेवन, ये सारे इसके फैक्टर हैं। अब देखिए सबसे पहले मैं नाइन और सेवन को यहाँ पे रख कर चेक करता हूँ। ठीक है, नाइन सेवन मतलब कि यहाँ पे ए प्लस बी नाइन है, ठीक है, और ए माइनस बी जो वो सेवन है। ओके, तो नाइन तो अब हम चेक करते हैं कि ए प्लस बी में क्या क्या होने वाला है, नाइन की जगह क्या हो, हो सकता है, ठीक है। अब देखिए दोनों को अगर मैं ए को जब वो एट और वन नाइन होते हैं तो अगर मैं एट प्लस वन रखता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे ए ए ए माइनस बी है तो यहाँ पर भी एट माइनस वन रखना पड़ेगा, क्योंकि एट और वन मैंने जो वो यहाँ पे चूज़ कर लिया कि एट और वन जो वो आएगा, ठीक है, एट वन, तो एट प्लस वन और एट माइनस वन। अब देखिए एट प्लस वन करने पर जो वो नाइन आता है, ठीक है, एट माइनस वन करने पर जो वो सेवन आता है, मतलब कि वन और एट जो वो हमारे पास एक पेयर बन गया, एक ऐसा पेयर जिसको जो वो जिसका स्क्वायर करने पर जिन मतलब कि जिन आपस में स्क्वायर करने पर और माइनस करने पर दोनों का दोनों का डिफरेंस जो वो सिक्सटी थ्री आता है। तो एक पेयर हमें जो वो मिल चुका है। तो नेक्स्ट देखते हैं, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। नेक्स्ट देखिए, देखिए क्या क्या आया था मेरे पास, one multiply by sixty three, ठीक है, और थ्री से हमने चेक किया था, three multiply by twenty one और nine multiply by seven, nine और सेवन को मैंने चेक कर लिया था। यहाँ पे क्या बना था मेरे पास, A minus B, sorry A plus B था पहले, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे, ए माइनस बी आगे पीछे हो सकता है, ठीक है, A plus B A minus B, nine और सेवन से एक पेयर बन गया, कौन सा, एट और वन, ठीक है। अब देखिए अगर मैं थ्री और ट्वेंटी वन को चेक करता हूँ, थ्री और twenty one, three and twenty one, तो ऐसे नंबर जो वो दो मुझे चाहिए जिनका, जिनको जो प्लस करने पर ट्वेंटी वन आता है और माइनस करने पर उनको जो वो थ्री आता है। तो ऐसे जो है वो मेरे पास नंबर है ट्वेल्व एंड नाइन, ठीक है, ट्वेल्व एंड नाइन। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिमाग जो वो जल्दी जल्दी से दौड़ाना पड़ेगा। ट्वेल्व नाइन, तो देखिए जैसे कि ट्वेल्व नाइन को मैं प्लस करता हूँ तो कितना होता है, twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one, ठीक है, तो ट्वेंटी वन बन रहा है, ठीक है। ट्वेंटी वन और थ्री को चेक कर रहा हूँ। अब देखिए ट्वेंटी वन जो वो मैं पहले लूँगा क्योंकि प्लस करने पर बड़ा बनेगा, माइनस करने पर छोटा बनेगा, तो आ, सीधी जैसी बात है, आपको समझ आ चुका होगा कि क्यों जो वो ट्वेंटी वन मैंने इस साइड लिया प्लस करने पर और माइनस करने पर जो वो थ्री आना चाहिए, तो ट्वेल्व को नाइन से माइनस करने पर जो वो थ्री आता है। देखिए ट्वेल्व माइनस नाइन, ठीक है, यहाँ पे थ्री बन चुका है, मतलब कि आ, मेरा जो थ्री एंड ट्वेंटी वन है उसका भी एक पेयर बन गया। क्या क्या नंबर बने वो, आ, वो बने ट्वेल्व एंड नाइन। इनका स्क्वायर करने पर फिर डिफरेंस करने पर वो जो वो सिक्सटी थ्री आने वाला है, ठीक है। तो इतना हमें पता चला, दो पेयर हमें मिल चुके हैं। तीसरा पेयर देखते हैं, तीसरा मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। तीसरा था वन मल्टीप्लाई सिक्सटी थ्री, इसको चेक करते हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पे ए प्लस बी और ए माइनस बी मैं कोई अपनी मर्जी से नहीं ले रहा हूँ, यही तो मेरे पास क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, जिसको मैंने थोड़ा सा सॉल्व किया है, वही जो वो इक्वल टू सिक्सटी थ्री है, ठीक है, सिक्सटी थ्री ही आने वाला है यहाँ पे आगे। आ, तो one multiply by sixty three, तो ऐसा कोई नंबर चेक करिए कि जिन दोनों को माइनस करके जो वो वन आ जाए, तो सिक्सटी थ्री का हाफ जो है वो आ, तो नहीं आएगा पूरा, आ, लेकिन थर्टी टू और थर्टी वन जो वो हम लोग चेक कर सकते हैं। तो थर्टी टू और थर्टी वन, ठीक है। अब थर्टी टू को चेक करिए कि थर्टी, अच्छा ए मैं, मैंने मान लिया थर्टी टू और बी मान लिया मैंने थर्टी वन, ठीक है। ए थर्टी टू और थर्टी वन को प्लस करने पर कितना आता है, सिक्सटी, सॉरी यहाँ पे थर्टी टू और थर्टी वन को प्लस करने पर जो वो यस ठीक है सिक्सटी थ्री आता है, ठीक है। तो thirty two plus thirty one, ठीक है, ए मेरे पास यहाँ पे ए प्लस बी बन चुका है, ठीक है। ए माइनस बी मतलब कि thirty two minus thirty one, तो ए इसको माइनस करने पर ए माइनस बी मतलब कि वन बन जाएगा, मतलब कि thirty two and thirty one भी मेरे पास जो वो ऐसे दो नंबर है जिसका एक पेयर बनता है, जिनका स्क्वायर करने पर, जिनका वर्ग करने पर और फिर डिफरेंस निकालने पर, माइनस करने पर जो वो सिक्सटी थ्री आता है, ठीक है। तो मेरे पास कौन-कौन से नंबर बन गए, मैं एक बार फिर से जो वो इसको लिख लेता हूँ। देखिए ए मेरे पास जो वो सबसे पहले आ, क्या आया था, एट एंड वन, ठीक है, एट एंड वन। देखिए ना एट और वन को जो वो प्लस करने पर जो वो नाइन आता है, एट माइनस वन को करने पर सेवन आता है, और नाइन सेवन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री, मतलब कि एक पेयर मेरे पास ए बन चुका है, ए और बी का, ठीक है। और दूसरा मेरे पास बना था A equal to thirty two, जो अभी हमने निकाला B equal to thirty one, ठीक है। और तीसरा पेयर हमारा जो बना था ट्वेंटी वन और थ्री का, वो बना था ए इक्वल टू ट्वेल्व और बी इक्वल टू नाइन, ठीक है। तो एक पेयर मेरे पास ए बन गया, दूसरा ए बन गया, तीसरा ए बन गया, तो तीन पेयर जो वो ऐसे हो सकते हैं। तो यहाँ पे पूछा था कि how many pairs, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, तो इसका जो वो थ्री आंसर आ जाएगा, तीन पेयर जो वो ऐसे बन सकते हैं। Okay, thank you and have a nice day.